नमस्कार, मैं हूं दिबांजलि मोइत्रा। दिल्ली विधानसभा चुनाव संपन्न हो चुका है और दिल्ली की जनता के हिसाब से Aam Aadmi Party को 62 सीट और बीजेपी को 8 सीटों से संतोष करना पड़ा। लेकिन चुनाव में बीजेपी ने प्रचार प्रसार के लिए पूरी ताकत झोंक दी थी, लेकिन उतनी ही बड़ी सफलता उन्हें नहीं मिली। दिल्ली विधानसभा का चुनाव जिस बात के लिए याद किया जाएगा वो है बयान बहादुर, जिसमें बीजेपी के नेताओं ने सारी मर्यादाओं को तार तार कर दिया, लेकिन दिल्ली की जनता टस से मस नहीं हुई। आज हम आपको बताएंगे कि यूपी के सीएम, जिन्होंने दिल्ली में प्रचार के वक्त कई बड़े बयान दिए। यूपी के CM Yogi Adityanath ने उत्तर पश्चिमी दिल्ली के किराड़ी में चुनावी रैली को संबोधित करते हुए कहा था कि दिल्ली के सीएम केजरीवाल समेत विपक्ष इस बात को पचा नहीं पा रहा है कि जिन समस्याओं ने देश को जकड़ रखा है उनका समाधान है। सीएम ने जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटाने और अयोध्या में राम मंदिर का भी जिक्र किया। योगी ने कहा कि Arvind Kejriwal ने अब हनुमान चालीसा पढ़ना शुरू कर दिया है। आने वाले दिनों में आप ओवैसी को भी ये पढ़ते हुए देखेंगे और निश्चित रूप से ऐसा होगा। उसके बाद CM Yogi ने दिल्ली के विकासपुरी में एक रैली को संबोधित किया। रैली के दौरान मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा था कि राज्य सरकार ने यमुना को साफ करने के लिए कोई काम नहीं किया। योगी ने आरोप लगाया कि केजरीवाल भारत तेरे टुकड़े होंगे नारे लगाने वालों के साथ हैं। इसके बाद दिल्ली के करावल नगर में आयोजित एक जनसभा में CM Yogi ने कहा था कि Arvind Kejriwal सरकार लोगों को साफ पानी नहीं उपलब्ध करा पा रही है, लेकिन Shaheen Bagh में प्रदर्शनकारियों को Biryani बांट रही है। इसके साथ ही साथ करावल नगर में योगी ने यह भी कहा था कि केजरीवाल बताएं कि उनकी प्रतिबद्धता दिल्ली के प्रति होनी चाहिए या Pakistan के प्रति। Pakistan का मंत्री दिल्ली के चुनाव में केजरीवाल के समर्थन में बोलता है। क्या लगता है इनके तार कहां तक जुड़े हैं? ये तो देश के साथ गद्दारी है। लेकिन इतना ध्रुवीकरण करने के बाद भी यूपी के सीएम जहां जहां बीजेपी के लिए वोट मांगने गए, वहां से बीजेपी का सूपड़ा ही साफ हो गया। वहीं दिल्ली विधानसभा चुनाव को Amit Shah ने अपनी प्रतिष्ठा का सवाल बना दिया था और इसके लिए पूरे हिंदुस्तान के बीजेपी के कार्यकर्ता दिल्ली में डेरा जमाए हुए थे। बीजेपी पूर्व सीएम और वर्तमान सीएम के साथ ही साथ 200 से अधिक सांसद, 60 से अधिक मंत्री दिल्ली को मथने में लगे थे, लेकिन दिल्ली को हिला भी नहीं पाए। यही नहीं, बीजेपी के नेता ने दिल्ली चुनाव में हिंदू मुसलमान भी खूब किया, लेकिन उन्हें सफलता नहीं मिली।